Hi, this is Shyammaurya. I will explain you an editorial from The Hindu. Today date is 15th March 2023. ये पूरा एडिटोरियल मैं हिंदी में बताऊंगा ताकि आप बहुत अच्छे से समझ पाएँ। आज का हमारा एडिटोरियल है इनर्शिया इंटरवेंशन। इनर्शिया का मतलब होता है निष्क्रियता। क्या होता है? निष्क्रियता, या इनएक्टिव बोल देता हूँ। इनएक्टिव जो एक्टिव ना हो, या इसका इन इंटरवेंशन का मतलब हस्तक्षेप करना, ठीक है। तो क्या मतलब हो गया? हस्तक्षेप। तो इसका अब देखिए इसमें क्या है, पहले सबटाइटल क्लियर कर देता हूँ आपको, फिर आपको और भी अच्छे समझ आने वाला है। लेजिस्लेटिव जहाँ रूल वगैरह बनते हैं, यानी कि संसद बोल सकते हैं आप, या फिर विधानसभा भी बोल सकते हैं। इन एक्शन, इन एक्शन का मतलब जो एक्शन में ना हो, कार्य ना करे। ऑन सोशल इशूज, कुछ सामाजिक मुद्दे हैं उन पर वो क्या है, इनएक्टिव है, ठीक है, काम नहीं करता है। Will legitimise, legitimise का मतलब जायज बना देगा, लीगल बना देगा। क्या? जुडिशियल इंटरवेंशन, जुडिशियल मतलब कोर्ट। अब कोर्ट का हस्तक्षेप, ठीक है, कोर्ट का हस्तक्षेप क्या हो गया, एक लीगल हो गया, लेजिटिमाइज हो गया। अगर संसद उसमें काम नहीं कर रही है तो जाहिर सी बात है कौन काम करेगा, कोर्ट काम करेगा, उस पर कुछ ना कुछ रूल लेके आएगा। समझ में आ गया? इसलिए इसका जो टाइटल है वो क्या है, इनएक्टिव हो गई है संसद, और इसने इंटरवेंशन किया है कोर्ट ने, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये टाइटल सब टाइटल आई होप एकदम क्लियर हो गए होंगे। अब हम चलते हैं सीधा बुक ऐप पर। अब बुक ऐप के बाद करेंगे क्वेश्चंस ऑफ द डे, मैं लिख देता हूँ, ठीक है। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होने वाले हैं और इनका जवाब जरूर दे दिया करो, ठीक है। कम्युनिटी में जो पोस्ट करता हूँ उसके भी जवाब दिया करो। आज का हमारा फर्स्ट वर्ड है इनर्शिया। इनर्शिया का मतलब होता है आलस्य, निष्क्रियता या इनएक्टिवनेस, या इनर्ट भी बोल सकते हैं। इनर्ट गैस होती है ना, जो बिल्कुल रिएक्शन नहीं करती, इसलिए बोला जाता है। समझ में आ गया। इंटरवेंशन का मतलब होता है हस्तक्षेप, व्यवधान या ट्रीटमेंट, इसका synonym हो जाएगा। लेजिटिमाइज एक वर्ब होती है पार्ट्स ऑफ स्पीच में, जिसका मतलब होता है वैध बनाना, यानी कि मेक लीगल या डिक्रिमिनलाइज, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है आपका एप्रीहेंशन, जो एक नाउन होता है पार्ट्स ऑफ स्पीच में, इसका मतलब होता है समझ या बोध या डिस डिसर्नमेंट। क्या बोलेंगे? डिसर्नमेंट बोलेंगे या सैवी बोलेंगे, ठीक है, ठीक है, डिसर्नमेंट या सैवी। एनक्रोचमेंट, ठीक है, तो ये वर्ड क्या है, एनक्रोच, ये वर्ब हो गई और इसका मतलब होता है अतिक्रमण, दूसरे के अधिकार दबा देना या दबा बैठना। इम्पिंज बोल सकते हैं, इन्फ्रिंज भी बोल सकते हो, ठीक है। हीट्रोनॉर्मेटिव एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है विषम लैंगिक या हीट्रोसेक्सुअलिटी, क्लियर है। सोलेमनाइज का मतलब होता है विधिवत अनुष्ठान या सेलिब्रेशन भी आप बोल सकते हैं। कंसेंसुअल एक एडजेक्टिव है पार्ट्स ऑफ स्पीच में, इसका मतलब होता है आपसी सहमति से, यानी एग्जिस्टिंग बाय कंसेंट, यानी कि एक दूसरे की क्या हो, सहमति हो। स्टिग्मा का, स्टिग्मा का मतलब होता है कलंक, लांछन या मार्क या स्टेन।
देखिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो एक लाइक कर दिया करो और दोस्तों को शेयर कर दिया करो। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, जिससे कि क्या हो, इस तरह की वीडियो आपको डेली बेसिस पे रेगुलर वे में मिल सके। नेक्स्ट है कन्फर। कन्फर एक वर्ब है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है और आपका काम ये है, आपको बताना है कि कन्फर के साथ कौन सी प्रीपोजिशन आती है। ठीक है, ये आपका काम है। देना, प्रदान करना, और इसका synonym बेस्ट ऑफ। दूसरा वर्ड है कंसल्ट। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, बेस्ट ऑफ। और इसके साथ भी प्रीपोजिशन क्या आती है आपको बताना है। एंटाइटल एक वर्ब है और इसका मतलब होता है अधिकार देना या हकदार होना, टाइटल या एनोबल भी बोल सकते हैं। हीटरोसेक्सुअल एडजेक्टिव है, यानी विपरीत लिंग, कामी जिसको बोलते हैं, sexual attraction to member of the opposite sex, यानी कि ओपोजिट सेक्स हो यानी दूसरे जेंडर का हो तो उससे क्या होना, अट्रैक्ट होना। ठीक है, इनसरमाउंटेबल एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है अजय या जो परास्त ना किया जा सके, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इम्पॉसिबल टू सरमाउंट। इन्वोकिंग एक वर्ब है, इसका मतलब होता है बुलाना, स्मरण करना, अपील या कॉल डाउन आप बोल सकते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्यूटाइल नाउन होता है पार्ट्स ऑफ स्पीच में, इसका मतलब होता है हल्का या व्यर्थ, या आप बूटलेस बोल सकते हैं, फ्रूटलेस भी बोल सकते हैं। ठीक है, और ये आया हुआ है, ध्यान रखना, जो आए होते हैं मैं इंपॉर्टेंट बताता हूँ क्योंकि इस तरह के वर्ड हमेशा रिपीट हो सकते हैं, आप अनुमान लगा सकते हो कि किस तरह के वर्ड पूछे जा सकते हैं। सैक्रामेंट एक नाउन है, इसका मतलब होता है संस्कार रूपी, फॉर्मल रिलीजियस सेरेमनी कह सकते हैं, एक फॉर्मल वे में। ठीक है, रेमेडी का एक नाउन होता है, इसका मतलब इलाज होता है, उपाय, सुधारना, रिलीव और अमेंड, ये दोनों क्या हो जाएंगे, इसके synonym हो जाएंगे। नेक्स्ट वर्ड है ब्रिंग अबाउट, ये फ्रेजल वर्ब है। ठीक है, इसका मतलब होता है उत्पन्न होना, घटित होना या पूरा होना, जो भी सेंटेंस में जिस तरह से एडजस्ट हो उस हिसाब से आप कर सकते हो। कॉज टू हैपन english में बोलेंगे। ठीक है, एक्सप्लेनेशन हो गई है इसकी। नेक्स्ट वर्ड है फार रीचिंग, ये एडजेक्टिव हो गया, इसका मीनिंग होता है व्यापक या महत्वपूर्ण नतीजे पाने वाला, हैविंग मैनी इंपॉर्टेंट कंसिक्वेंसेस। इस कंसिक्वेंसेस का मतलब होता है रिजल्ट। ठीक है, प्रीपोजिशन प्रपोज अ प्लान और डील विद समवन, किसी के साथ डील करना। ठीक है, सीड एक वर्ब होती है, इसका मतलब देना होता है या सौंपना होता है। रिलिंक्विश और डिलीवर ये दोनों ही इसके क्या हो जाएंगे, synonym हो जाएंगे। ठीक है, तो ये थे आज के क्वेश्चंस। अब मैं चलता हूँ आज के क्वेश्चंस ऑफ द डे पर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट क्वेश्चन है we will have to atone, क्या है, अटोन आर मिसडीड्स. ठीक है, चार आपकी प्रीपोजिशन दे रखनी है, दे रखी है यहाँ पर, आपको बताना है इसमें कौन सा एकदम फिल होने वाला है। क्लियर है, चलो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए, पहले तो आपको ये समझना होगा कि अटोन का मीनिंग क्या होता है। मैं यहाँ लिख देता हूँ, अटोन का जो मीनिंग होता है कि फील सॉरी, बोलो किस लिए? आपने जो भी पास्ट में गलत काम किया है किसी के साथ या किसी को बुरा बुरा बोल दिया है तो फील सॉरी होना, ठीक है। अब किसी के लिए तो ये फॉर प्रीपोजिशन लेता है हमेशा। अब ये चीज़ अगर आपको मालूम है तब तो बेटर है, नहीं मालूम है फिर आप नहीं कर पाओगे। तो देखो we will have to atone for our misdeeds. Misdeeds का मतलब गलत जो कार्य किए, गलत काम किए हैं, गलत कार्य किया है, उसी के लिए मिसडीड बोला जाता है, ठीक है। अटोन फॉर यानी किसी के लिए आपने गलत काम कर दिया उसके लिए सॉरी फील करना, वो क्या कहलाता है? अटोन फॉर कहलाता है। आप ऐसा याद रख सकते हैं, ठीक है। अब इसमें फॉर प्रीपोजिशन है, वो है थर्ड, तो थर्ड क्या हो जाएगा आपका? आंसर हो जाएगा। क्लियर है? क्यों हुआ, कैसे हुआ, पता चल गया होगा सब, ठीक है। आप कमेंट जरूर किया करो, ऐसे क्वेश्चन का बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन होते हैं, बार बार रिपीट भी होते हैं ऐसे क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है the girl was very pleased. Pleased का मतलब होता है, जानते ही हो, हर सेल्फ, ठीक है, या बता दूं, बोलो। देखो प्लीज का मतलब ऐसे तो खुश होना होता है, लेकिन यहाँ पे खुश होना नहीं है, यहाँ पे किसी व्यक्ति से संतुष्ट होना होता है, किसी हर सेल्फ है यानी खुद से संतुष्ट होना। कैसे? देखिए the girl was very pleased with herself. तो ध्यान रखना, मैं आपको बता देता हूँ ताकि वो हमेशा के लिए आपको क्या रहे, याद रहे। देखिए जब भी आपका प्लीज शब्द आ जाए, क्या आ जाए? प्लीज शब्द आ जाए, या फिर आ जाए आपके साथ एग्री, क्या आ जाए? एग्री, और या फिर आपके साथ प्लीज, ठीक है। दोनों ही केस में आपको क्या लगाना है? विद लगाना है। अब विद है इसमें फोर्थ है, तो ये ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा आपका, फोर्थ आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया कैसे हुआ, क्यों हुआ। अब चलते हैं सीधा हम एडिटोरियल पर, ठीक है। क्या है? इनर्शिया, इनएक्टिवनेस, इंटरवेंशन मतलब हस्तक्षेप। इनर्शिया मतलब इनएक्टिवनेस किसकी? संसद वगैरह, और इंटरवेंशन किसका है? हस्तक्षेप कोर्ट का है, ठीक है। समझ में आ गया। लेजिस्लेटिव एक्शंस इन एक्शन जो सुस्त है legislative council on social issue जो सामाजिक मुद्दे हैं, विल लेजिटिमाइज वो कर देगा जायज यानी कि वैध, किसको? जुडिशियल इंटरवेंशन का। जुडिशियल इंटरवेंट करे, इंटरवेंशन करे, इसका मतलब वो क्या है? जायज़ है। क्यों? क्योंकि कोर्ट उसमें आपका जो संसद है वो काम नहीं कर रहा है, इसलिए वो क्या हो गया? जायज़ हो गया। आगे ये टाइटल सब टाइटल में हो गया होगा एकदम क्लियर। अब मैं लेके चलता हूँ आपको सेंटेंस और क्लॉज बाय क्लॉज इसे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। देखिए काफ़ी बड़ा सेंटेंस है, एक क्लॉज यहाँ तक हो गया कि कॉमा लगा, उससे पहले कोई कॉमा नहीं है। अगर डेस्पाइट अगर हम चलें यहाँ तक डोमेन तक, ये पूरा सेंटेंस है, ठीक है, और इसे मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ध्यान से समझना।
देखिए ये क्या लिखा है, the supreme court, supreme court से पहले दा लगता है, ध्यान रखना। कोर्ट डिसीजन, सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है, to refer a constitution bench, refer करना किसको, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को, the issue of granting legal recognition, granting का मतलब प्रदान करना, लीगल मतलब कानूनी तौर पर, रिकॉग्नाइजेशन मतलब पहचान, टू सेम सेक्स मैरिज, किस चीज़ की पहचान, ठीक है, किस चीज़ की पहचान, सेम सेक्स मैरिज, ठीक है, उसकी पहचान। कैन बी सीन, इसे देखा जा सकता है एज एन इम्पॉर्टेंट स्टेप, एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, टूवर्ड्स मतलब की ओर, एंश्योरिंग मतलब सुनिश्चित करना, जेंडर इक्वलिटी। अगर हम जेंडर इक्वलिटी को सुनिश्चित करना चाहते हैं, ठीक है, तो क्या है, एक महत्वपूर्ण स्टेप है, यह महत्वपूर्ण कदम है, ठीक है, जेंडर इक्वलिटी की ओर। किस लिए, अब पहचान किसकी है, सेम सेक्स मैरिज की, ठीक है, इसकी पहचान। क्लियर हो गया। आगे देखें इतना, अब एक सेंटेंस, एक क्लॉज क्लियर हो गया। अब देखें डेस्पाइट मतलब के बावजूद, एम्प्रीहेंशन का मतलब जो समझ है, हमारी सोच है, थिंकिंग है, that it is encroach, encroaching, क्या है, ये एक अतिक्रमण हो सकता है ऑन द लेजिस्लेटिव डोमेन, यानी कि अब मैं इसको पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ। अतिक्रमण का मीनिंग होता है कि किसी का अधिकार जो है उसको मैं दबा दूँ, उसका वो काम ना करने दूँ, ठीक है, तो वो क्या हो गया आपका एनक्रोचमेंट हो गया, यानी it is encroachment on the legislative domain. Legislative का काम है किसी भी रूल को बनाना, ना कि कोर्ट का। तो इसलिए ये बोलना चाह रहा है कि कोर्ट ने उस पर हस्तक्षेप करके उसके लेजिस्लेटिव का जो डोमेन था उसके अधिकार को कहीं ना कहीं दबाने की बात कर रहा है, यानी एनक्रोचमेंट करने की बात कर रहा है। ये अगर रूल बनाएगा तो कौन बनाएगा, लेजिस्लेटिव बनाएगा, ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं। यहाँ तक सेंटेंस हो गया एकदम क्लियर। अब मैं चलता हूँ नेक्स्ट सेंटेंस में मूव करता हूँ, ठीक है। अब ये देखिए, ये हो गया petitioner before the court view the idea of giving of legal status of marriages between the people belonging to the same sex as a natural consequence of 2018 judgment decriminalizing the homosexuality. Sentence तीन लाइन का है और इसमें कितने क्लॉज हैं, एक ही क्लॉज है, ठीक है, यानी पूरा ही एक्सप्लेन करना पड़ेगा। पिटिशनर यानी कि जिसने याचिका दायर की, बिफोर मतलब सामने, द कोर्ट, कोर्ट के सामने यानी कोर्ट के आगे दा लगाना ध्यान रखना। व्यू, व्यू मतलब उनकी सोच या आइडिया, ऑफ गिविंग, गिविंग का मतलब देना, देखो ऑफ आ गया, प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद जब भी कोई वर्ब आती है तो वो आईएनजी फॉर्म में लिखी जाती है। The view of idea of giving मतलब प्रदान करने का, of legal status, legal status, ठीक है, यानी कानूनी तौर पे, फॉर मैरिजेस किसके लिए, शादी के लिए, बिटवीन मतलब दो लोगों में, पीपल बिलोंगिंग ऐसे दो लोगों में जो संबंध रखते हैं द सेम सेक्स मतलब इनका जेंडर क्या है, सेम है, एज ए नेचुरल कंसिक्वेंसेस, ठीक है, कैसा रखते हैं कि नेचुरल एक प्राकृतिक कंसिक्वेंस रिजल्ट है अब 2018 का, ठीक है, 18 का जजमेंट जो था 2018 का, उसके अकॉर्डिंग ये बोला जा रहा है। डिक्रिमिनलाइजिंग मतलब उसे कानूनी बना देना है, यानी कि अपराधजनक नहीं मानेंगे। होमोसेक्सुअलिटी मतलब होमो मतलब होता है सेम, सेक्सुअलिटी मतलब जेंडर, दोनों सेम जेंडर के हैं, अगर उनकी शादी हो जाए अकॉर्डिंग टू जजमेंट 2018 की बात हो रही है, ठीक है, जो 18 में आया था जजमेंट, तो उससे क्या एक पहचान दी जाएगी सेम सेक्स के मैरिज को, ये कहना चाह रहे हैं। इन्होंने ये दा-, याचिका दायर की थी पर्सन ने, उसके लिए ऐसा बात की जा रही है। आगे देखें, गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट है, ठीक, क्लॉज लग गया। हाउएवर, हालांकि कंटेंट्स संतुष्ट है that there is no need to depart from the heteronormative understanding of marriage. ठीक है, अब ये क्या कहना चाह रहे हैं गवर्नमेंट, हाउएवर हालांकि contends that there is no need, कोई ज़रूरत नहीं है टू डिपार्ट का मतलब होता है जाना, फ्रॉम का हेट्रोनेटिव मतलब विषमलैंगिक, दो मतलब अलग अलग जेंडर के लोग होते हैं, अंडरस्टैंडिंग ऑफ मैरिज, ठीक है, वहाँ से हटने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा गवर्नमेंट का मानना है कि शादी जो होती है वो कैसी होती है, विषम लैंगिक के जो लोग होते हैं उनमें होती है, सेम लैंगिक वाले में नहीं होती, कहने का मतलब ये है। अब देखिए ये सेंटेंस क्या कहता है, एंड और इवन, इवन मतलब भी, if there is there ought to be such change, अगर किसी टाइप का बदलाव होता है, it must come from the legislature, ये कहाँ से आना चाहिए, लेजिस्लेचर से, कोर्ट से नहीं आना चाहिए। अगर ऐसा कोई रूल आना चाहिए तो वो कहाँ से आना चाहिए, आपका संसद से आना चाहिए, क्योंकि रियल अधिकार उसी के पास है कानून बनाने का, ठीक है, किसी को लीगल बनाने का। The question before the court, जो क्वेश्चन कोर्ट के सामने है, is whether it should interpret provisions of marriage law in India, ये क्लॉज हो गया, specially the special act, special marriage act 1954 जो था, एज परमिटिंग, जो अलाउ करता है मैरिटल यूनियंस, जिनकी शादी हो चुकी है वो साथ साथ रह सकते हैं, बिटवीन सेम सेक्स कपल, यानी कि सेम सेक्स है, ठीक है, सेम सेक्स के लोग हैं, यानी कि सेम जेंडर के लोग हैं, तो वो रह सकते हैं, ऐसा स्पेशल एक्ट मैरिज एक्ट है 1954, ये परमिट करता है। अब देखो मैं इसे पूरा सामने लेके आता हूँ आपके। Question before the court, court के सामने जो सवाल है वो इज, वो ये है वेदर या तो इट शुड इंटरप्रेट, इसका मतलब निकाला जाए, प्रोविजंस मतलब जो कानून तौर पर रूल बने हुए हैं ऑफ मैरिज, ठीक है, शादी के, शादी के जो नियम हैं इन इंडिया, इंडिया के अंदर, specially the special marriage act जो है, इसकी बात अगर हम करें 1954, एज परमिटिंग जो अलाउ करता है marital union between same sex couple, अगर शादी हो चुकी है तो सेम सेक्स कपल जो है साथ साथ रह सकते हैं, ऐसा परमिट करता है, अलाउ करता है।
ठीक है, आगे देखें आगे क्या कहना चाह रहा है। The act allow the solemnize of a marriage between any two person and is used by those who are unable to register their marriage under their respective personal laws. ठीक है, अब ये छोटे-छोटे सेंटेंस हैं, बहुत ही अच्छे सेंटेंस हैं, ध्यान से सुनना। द एक्ट अलाउ, एक्ट जो है कानून मान सकते हैं आप, अलाउ मतलब जो जवाब अलाउ करता है, परमिशन देता है, सोलेमनाइज ऑफ अ मैरिज। अब देखिए ये कहने का मतलब है अलाउ करता, सोलेमनाइज के पहली बात तो समझिए जो रीति रिवाजों से, रीति रिवाजों के तहत हो कोई चीज़, वो सोलेमनाइज हो गया। ऑफ अ मैरिज, ठीक है, यानी शादी का बंधन आप बोल सकते हो जो रीति रिवाजों से हुई हो, बिटवीन एनी टू पर्सन, कोई भी दो व्यक्ति के बीच में, ठीक है, एनी शब्द लिखा हुआ है यहाँ पर ध्यान देना। And is used by those, ये उन लोगों के साथ यूज होता है हु आर अनेबल, जो लोग अनेबल हैं मतलब असमर्थ हैं, टू रजिस्टर देयर मैरिजेज, अपनी शादी रजिस्टर्ड कराने में, under their respective personal law, जो इस लॉ जो बना हुआ है मैरिज वाला उसमें रजिस्टर ना करा करके, ज़्यादातर देखते हो शादी पूरे सोलमनाइज तरीके से होती है। जैसे कि हम लोग क्या होता है शादी करते हैं तो क्या रजिस्टर मेंटेन करते हैं, रजिस्टर में कानून तौर पे लिखवाते हैं कि हमारी शादी हो चुकी है, ऐसे कोई सर्टिफिकेट नहीं मिलता, बस शादी हो गई हो गई, पंडित जी ने करा दी, हो गया काम, यानी सोलमनाइज तरीके से हो जाता है। ठीक है, यानी कि ये उन लोगों का तरीका है जो लोग रजिस्टर नहीं कराते हैं शादी को। ठीक है, क्लियर हो गया। आगे देखें, अब ये हो गया the union government, union government has argued, उसने तर्क दिया डैट डीक्रिमिनलाइजेशन, यानी कि आपको लीगल बना देना, कहते हैं, कहने का मतलब है ऑफ कंसेंसुअल रिलेशन, जो रिलेशन है दोनों की सहमति से, कंसेंसुअल मतलब सहमति से, बिटवीन एडल्ट्स, जो एडल्ट लोगों के बीच में, the same sex has removed, same sex removed कर देगा, हटा देगा, स्टिग्मा मतलब कलंक या ठीक है, ये धब्बा लगा हुआ, attached with the homosexuality, homosexuality का धब्बा लगा हुआ है वो हटा देगा अगर ऐसा होता है तो। बट हैज नॉट कन्फर्ड, लेकिन ये प्रदान नहीं करता, क्या चीज़, राइट ऑफ मैरिज, शादी के अधिकार को प्रदान नहीं करता। अब देखिए मैं इसे पूरा एक्सप्लेन करता हूँ। The union government, union government है केंद्र सरकार, हैज आर्ग्यूड, उसने तर्क दिया, ठीक है, तर्क क्या दिया, डैट डीक्रिमिनलाइजेशन, यानी कि उसको एक कानूनी तौर पर बना देना, लीगल बना देना, ऑफ कंसेंसुअल, दो लोगों की जो सहमति है, रिलेशनशिप, ठीक है, या रिलेशन है बिटवीन एडल्ट के बीच में, ठीक है, सेम सेक्स हो, हैज रिमूव्ड, वो हटा देगा स्टिग्मा जो कलंक लगा हुआ है, ठीक है, या धब्बा है समाज के हिसाब से, अटैच होमोसेक्सुअलिटी, यानी होमोसेक्सुअलिटी यानी दो लोग सेम सेक्स के हैं, सेम जेंडर के हैं, अगर वो साथ रह रहे हैं, अगर ऐसा होता है, अगर लीगल हम कर दें इसे, तो ये क्या समाज में वो नहीं रहेगा, ये आ, एक तरीके से धब्बा सा नहीं रहेगा समाज में, ठीक है, बुरा कंसिडर नहीं किया, क्लियर है। But has not conferred the right of the marriage, लेकिन ये मैरिज का अधिकार प्रदान नहीं कर सकता। ऐसा किसने बोला है? आपका सरकार ने बोला है, ठीक है। अब ये भी सेंटेंस हो गया क्लियर। आगे चलते हैं, क्या कहना चाहता है। And that the state is entitled to limit its recognition to marriage involving the heterosexual couple, ठीक है। अब ये क्या कहना चाह रहा है, जो एंड that state, कोई भी पर्टिकुलर स्टेट की अगर बात करें, एंटाइटल जो हकदार है, टू लिमिट इट्स, इसकी लिमिट कितना दायरा होना चाहिए कितना नहीं, इसकी पहचान का, ठीक है, टू मैरिजेस, जो मैरिज है इन्वॉल्विंग हीट्रोसेक्सुअल कपल, मतलब डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है। तो हीट्रोसेक्सुअल कपल जो हैं, ठीक है, वो ये कहना चाह रहे हैं कि कहने का मतलब जो अलग-अलग, अ, जेंडर के लोग हैं उनकी जो पहचान है शादी की, उनका जो सम्मान है, ठीक है, उनको कितना स्वीकार किया जाता है समाज में, ये केवल केवल इसका दायरा कौन सेट कर सकता है, स्टेट सेट कर सकता है, ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं। अब ये हो गया सेंटेंस ओवर। अब नेक्स्ट पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्या कहना चाहता है, there is no D, discriminise, there is no discrimination it claims, ये दावा करता है, in keeping safe same sex couple out of the definition of marriage, ठीक है। अब ये क्या कहना चाह रहा है, ध्यान देना, देयर इज नो डिस्क्रिमिनेशन, कोई ऐसा भेदभाव नहीं है, इट क्लेम्स, ये दावा करता है, in keeping same sex couple out of the definition of marriage, ठीक है, ये दावा करता है सेम सेक्स कपल जो है अगर वो शादी करते हैं वो मैरिज से बाहर है, मतलब मैरिज तो नहीं हो सकती, मैरिज केवल क्या, क्या होता है, जो अलग-अलग जेंडर के लोग होते हैं उनके बीच में होता है। अब देखिए सेंटेंस नेक्स्ट क्या कहता है, in terms of equality, equality के टर्म में देखें हम, ठीक है, द सेंट्रल क्वेश्चन, सेंट्रल का यानी सेंट्रल गवर्नमेंट का जो क्वेश्चन है इज नॉट वेरी कॉम्प्लिकेटेड, वो कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, स्पष्ट है, वो मतलब ये कहना चाह रहे हैं शादी दो सेम सेक्स के लोगों में नहीं होनी चाहिए, सिंपल सी बात है। इट कैन बी रिकॉग्नाइज्ड, ये स्वीकारा जा सकता है या पहचाना जा सकता है, that no civil right available to married heterosexual couple ought to be denied to those who belong to the same gender. ये क्या कहना चाह रहे हैं कि इट कैन बी रिकॉग्नाइज, ये आपको माना जा सकता है या पहचाना जा सकता है, डैट नो सिविल राइट, कोई नागरिक का अधिकार नहीं अवेलेबल है to married heterosexual couple, heterosexual अलग अलग मतलब उसके विषलैंगिक हो तो उसमें शादी करें, आउट टू बी डिनाइड, जिसको मना किया जा सके, who those who belong to the same sector, same gender, मतलब सेम जेंडर के लोगों ने शादी कर ली और डिफरेंट डिफरेंट लोगों ने तो उसको ना पहचाने, ठीक है, या सम्मान ना दे, ऐसा कोई भी अधिकार अभी इसमें नहीं है। यानी घुमा दी इन्होंने बात को, यानी कानूनी तौर पे देखो तो घुमा देते हैं बात।
Incidental consequences on issues of property and succession may not pose insurmountable difficulties. ठीक है, अब छोटा सा सेंटेंस है, अभी ये क्या कहना चाह रहा है ध्यान से देना। देखिए, ये देखिए इंसिडेंटल मतलब अचानक फॉर्म में, कंसिक्वेंसेस का मतलब रिजल्ट होता है ऑन द इशू जो मुद्दा है अभी और प्रॉपर्टी का, एंड सक्सेशन मतलब उत्तराधिकार उसके बाद का, may not pose insurmountable, insurmountable जिसको हम जीत ना सकें, उसको दबा ना सकें, डिफिकल्टीज यानी कि सॉल्व ना कर सकें। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि प्रॉपर्टी उसका उत्तराधिकार जैसे बच्चे होते हैं अब सेम सेक्स के हो जाएंगे तो, तो नहीं हो पाएंगे ना, तो ऐसा ये भी समस्या पैदा होने वाली है आने वाले टाइम में, तो ये ज़रूरी ज़रूरी नहीं है कि समस्या को हल नहीं किया जा सके, हल किया जा सकता है। ठीक है, अब कैसे किया जा सकता है अब यही जानेंगे। The centre's other argument, centre का जो दूसरा यानी सेंट्रल गवर्नमेंट का दूसरा तर्क था वो क्या था, इन्वोकिंग रिलीजियस नॉर्म, हम जो रिलीजियस धार्मिक जो नियम है, ठीक है, इनको क्या करेंगे, बुलाएंगे, पहले कॉल करेंगे कि कैसे कैसे क्या होना चाहिए। एंड कल्चरल वैल्यू, जो हमारे कल्चरल हैं, ठीक है, उनकी value against recognise recognising same sex marriage is weak and inadequate, कि अगर हम धार्मिक तौर पे देखें, धार्मिक कल्चरल देखें हम, ठीक है, उनके जो नियम देखें, अगेंस्ट क्या है, वो अगेंस्ट है रिकॉग्नाइजिंग सेम सेक्स मैरिज, यानी कि वो खिलाफ है, इज वीक इनएडिक्वेट। अगर हम बात करें वो थोड़ा कमज़ोर भी है, कहने का मतलब है कि वो रिलीजियस तौर पे ऐसा उसको मान पाना बड़ा कठिन काम हो सकता है, सम्मान दे पाना बहुत कठिन काम हो सकता है रिलीजियस तौर पे। ठीक है, it is futile to argue, ये बिल्कुल व्यर्थ होगा आर्ग्यू करना मतलब बहस करना, that it will undermine the faith and rock societal value. ठीक है, अब ये क्या कहना चाह रहा है ध्यान देना कि इट इज फ्यूटाइल व्यर्थ होगा टू आर्ग्यू बहस करना, डैट इट विल अंडरमाइन, ये अंडरमाइन का मतलब उसे कंट्रोल में कर लेगा, फेथ और रॉक सोसाइटल वैल्यू, सोसाइटल का मतलब सामाजिक तौर पे जो हमारे वैल्यू हैं, विचार जो बने हुए हैं, उसको कंट्रोल कर लेगी ये चीज़। ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर हम लीगल बना भी देते हैं तब भी ये सामाजिक तौर पे तो इसे ज़्यादा वैल्यू या रिकग्नाइजेशन या सम्मान या पहचान नहीं दी जा सकती। द मेयर फैक्ट, एक सच्चाई जो है, that many people consider marriage to be sacrament और a holy union is not enough to deny equal status to the union of couple of the same sex or to undermine its essential character as a social and economic contract. ठीक है, अब ये सेंटेंस बड़ा है थोड़ा सा, ये देख लेते हैं। द मेयर मतलब मेयर मतलब ओनली फैक्ट, इस सच्चाई जो है कि Many people consider marriage, बहुत सारे लोग जो शादी को कंसीडर करते हैं टू बी सैक्रामेंट, यानी पवित्र तौर पे, ठीक है, होली यूनियन यानी कि धार्मिक या, अ, बहुत ही पवित्र एक यूनियन संबंध होता है, इज नॉट इनफ जो कि पर्याप्त नहीं है टू डिनाई, डिनाई का मतलब मना करने में इक्वल स्टेटस, इक्वल में बराबर स्टेटस देने का, टू द यूनियन, यूनियन मतलब जो जुड़े हुए हैं, ठीक है, एक हो चुके हैं, of people of the same sex, ठीक है, यानी कि जिन लोगों ने सेम सेक्स के लोग हैं अगर उन लोगों ने शादी कर ली है तो उन्हें हम पर्याप्त रूप से इक्वल स्टेटस तो नहीं दे सकते। टू अंडरमाइन, अंडरमाइन का कंट्रोल में करना, इट्स इसेंशियल, इसेंशियल मतलब महत्वपूर्ण है, कैरेक्टर जो मेन कैरेक्टर है as a social and economic contract, ठीक है, उसे कर पाना बहुत ही टफ काम होगा ऐसा कर पाना, क्योंकि एक सेम सेक्स के लोगों में शादी करना अपने यहाँ तो नहीं विचार हो सकता, हमारे यहाँ तो धार्मिक लोग ज़्यादा होते हैं तो ऐसी चीज़ पॉसिबल ही नहीं है। आगे देखिए, whether the remedy ought to take from the recognition of the sex marriage, sex same sex marriages and if so whether it should be through judicial intervention और लेजिस्लेटिव यूनियन एक्शंस is question. ठीक है, अब ये क्या कहना चाह रहे हैं, ध्यान देखिए। वेदर, वेदर मतलब या तो कंडीशन में आता है, इसे रेमेडी यानी उपाय होगा ought to take the form of recognition of same sex marriage, ठीक है, इसे पहचान में लाया जाए। एंड इफ सो, अगर ऐसा करते हैं, whether it should be through the judicial intervention, या तो ये जुडिशियल इंटरवेंशन न्यायालय के द्वारा हस्तक्षेप से हो या फिर किसके द्वारा हो, आपका लेजिस्लेटिव एक्शन के द्वारा हो। इज आ इज द क्वेश्चन, ये अभी भी क्वेश्चन बना हुआ है कि किसके द्वारा हो, क्योंकि अगर कानूनी तौर कानूनी इसको बनाया जाएगा कानूनी तौर पर, कानूनी तौर पर सही, तो इन दोनों से ही बन सकता है, या तो कोर्ट बनाए इसे या फिर कौन बनाए, आपका संसद बनाए। अब आगे देखिए, अब देखिए ये सेंटेंस है, ये क्या कहना चाह रहा है, that legislature should be involve, legislature संसद को इसमें क्या होना चाहिए, इन्वॉल्व होना चाहिए। ब्रिंगिंग अबाउट का मतलब पूरा करने में, फार फीचिंग रीचिंग का मतलब जो व्यापक रूप से बड़े पैमाने पर रिजल्ट लेके आए, चेंज लेके आए। डैट मे इम्पैक्ट जो असर डाल सकता है पर्सनल लॉज पर ऑफ ऑल रिलीजियस, जितने भी धर्म के रिलीजियस हैं मतलब धार्मिक लोग हैं, in needed in an acceptable proposition, कि अगर हम ऐसा लॉ बना देते हैं तो सबको क्या करना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है, जितने भी धर्म हैं उन सबको ये लॉ फॉलो करना पड़ेगा, तब ये पॉसिबल है, ठीक है। आगे देखें, are responsive government that wants, एक रेस्पॉन्सिव उत्तर जो जवाब देती है वो वाली गवर्नमेंट चाहती है टू ट्रीट मतलब हैंडल करना this matter as a matter of policy, not cede space to court would act on its own to consider the right of any two people regardless of gender to marry or found a family. ठीक है, ये क्या कहना चाह रहे हैं, देखिए कि रेस्पॉन्सिव गवर्नमेंट चाहती है क्या ट्रीट करना एक मैटर को एज ए पॉलिसी के फॉर्म में, नॉट सीड स्पेस, वो सीड का मतलब देना होता है, स्पेस देना टू कोर्ट, कोर्ट के लिए वुड एक्ट, अगर कोर्ट एक्ट करेगा ऑन इट्स ओन कंसिडरेशन, कंसिडरेशन, ठीक है, यानी कोर्ट जो है अपने हिसाब से इस पर काम करेगा, उसको अपने हिसाब से सोचेगा और इसी पर क्या करेगा, काम करेगा। कैसे, right of any two people, वो दो अधिकार, दो लोगों के अधिकार की बात करेगा, रिगार्डलेस जेंडर, वो जेंडर को नहीं सोचेगा कोर्ट, ये कहेगा इनका अधिकार है टू मैरी, शादी करना, फाउंड अ फैमिली, और फैमिली को प्राप्त करना, ठीक है। अब देखिए ये क्या कहना चाह रहा है, लेजिस्लेटिव इनएक्शन, लेजिस्लेटिव को जो इनएक्शन है यानी कि सुस्त है, ऑन बर्निंग इशू, जो मुद्दा बना हुआ है अभी, ठीक है, burning social issues will legitimise, जो लीगल कर देगा, एंड इनवाइट जुडिशियल, और इनवाइट करेगा जुडिशियल के इंटरवेंशन को। अगर इन पे काम करती है कौन, लेजिस्लेटिव, तो, तो बढ़िया है, अगर इनएक्शन करती है यानी कि सुस्त रहती है तो फिर जाहिर सी बात है कोर्ट इस पर इंटरवेंशन करेगा और इसे लीगल कर सकता है, मतलब अपने हिसाब से हैंडल करेगा। तो ये था आज का एडिटोरियल, आई होप सो आपने एंजॉय किया होगा, ठीक है। और जो मैंने अभी जितने भी आपको क्वेश्चंस डाले हैं, ठीक है, दिए क्वेश्चन ऑफ द डे, इस पर जरूर रिस्पॉन्स किया करो और लाइक जरूर कर दिया करो, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.